इनस जुन भगवत प्रेम प्राप्ती हेतू यारू प्रयत्न सील हुनुँँछ यो हीरा समान्च हीरा समोसा को पसल मा सुभाविक रूप मा भेडुँँच हीरा को पसल मा ते जान्च जसको खलती गरम चा मुटु दरो चा प्रेम प्राप्ती हेतू ए प्रकार का बेक्ति को आवसिकता सा जैसको संशार ठीन भ्यनब Θवाववत प्रेम प्राप्ती हे ज-श्को लागी लागी परुनुफा दम गई तरको आई संगा बुदन नहीं यहकूरा बुदन वनिं तो भ्रगती में एक जम्प मारनांनन जैन भ गुरु ले बता को साधना द्वारा ठीक ठीक जब आमी गर छों तो इस साथ चीज आमी मा प्रकट हुँँछन जुन दिन प्रकट हुँँच त्यो दिन प्राप्त हुने चां माला माल हुने चां तत विश्णो परमं पदम सदा पश्यंति शूरय हुआ अनन्त श्री बिभूशित जगत गुरु श्री गृपालूजी महाराज का एक मात्र निपाली प्रचारग स्वामी श्री हरिदास्टी आफनो प्रवचन मा पुराण एवं अन्यान्य धार्म ग्रन्थहरुमा रहेका बीरोधा वाशे शिद्धान्थहर को समन्वे गर्दै भगवत प्राप्ति को सर्व सुगम एवं सर्व साध्य मार्ग को प्रतिपादन गर्न लागनु भैको छो यहां हरू स्वामी जी का सार गर्वित प्रवचन मनो योग का साथ श्रवन गर्न होला सत्यपी धंसकारणे सर्वथा धंसरहितम शास्त्र मा प्रेम को परिभासा बताई एको छा कि प्रेम त्यो हो कि प्रतिकूल अवस्था मा पनी अनुकूल चिंतन बनी रहो छो प्रेम ही संगा तेसला यह प्रेम भंद चन त्या प्रेम मा साथ अनिवार्य चीछ चन जुन दिन यो पूरा हुंच त्यो दिन प्रेम प्राप्ति हुंच भगवद प्रेम त्यो केके हो एक कुनैपनी प्रकार ले प्रेम न घटोस कम न होस यो पहिलो शर्त दोस्रो प्रेम मा रुक्षता न होस अर्थात प्रेमी संग कुनै गुनास्व न होस यह गुनास्व रयवने त्यो प्रेम होई न तेस्रो प्रेम पूर्ण चंद्रमा समान छा तर पूर्णी मा को जुन पूरा देखिन छा प्रेम मा पूर्णता हुं देना तेस्मा प्यास अजे बांकी रहन छा यह तेस्रो चीज चव थो प्रेम रस जुन छा त्यो बासी हुं देना नित्य नवीन रहन छा चव थो प्रेम मा भाय रहन देना जहां भाय डर चा त्याहां प्रेम हो न सकत देना चाइठाओ जुन प्रेमी छा आपनो उसमा दोस देखे मामले एसमा यो दोस छा तेती बेला बैराग्यन ना आवस जहन अनुकुल चिंतन हो सेवा भावना ब्रद्धि हो दोस देखे रपनी यो छैठाओ शर्त रसातों हो कुने प्रकार को दूरी न रहोस कुने प्रकार को धिलाई न होस हर समय तत्परता रहोस ये साथ चिछन प्रेम का आनुकुल्यस्य संकल्पह अर्थात हर अबस्तामा अनुकूल चिंतन बनोस गौरांग महाप्रभुले कुप सुन्दर बताएस मामलामा आसलिस्यवा पादरताम पिनुष्टुमा मदर्सना मर्महताम करोतुवा यथात थावा बिदधातु लंपटू मत प्राण ना थस्तु सेबना पराह गौरांग महाप्रभु अर्थात हे भगवान तिमलाई मा प्रेम गर्चू ता मा प्रेम गर्चू तिमी चाय जेशुके गरां तीनाई चीज तगरने सक्षो या मलाई अंगाल स्विकार गरां या मा देखी उदासिन रहू वास्ताइन गरां या चक्र चलाएर मेरो हत्या गरदें यह तीन चीज गरना सक्षो तिमी चाव तो चीज गरना सक्षो यो तीन चाय मलाई अंगाल चाय उदासिन रहू वास्ताइन गरा मलाई चावराशी लाख मा घुमन देऊ चाहे मारी देऊ जुन सुके वेवाहार तिमले गरे पनी मेरो प्रेम मा रत्ती भर पनी कमी आउने चाहे ना मनिरांतर प्रेम गरी रहने चाहे यो अनुकूलता पहलो शर्त दोस्रो प्रेम मा रुक्षता नहोस प्रेमी ले जस्तो बेवाहार गरे पनी गुनाशो गरना पाइन देना प्रतिकूल बर्जनम प्रतिकूल चिन्तन भयो की खतम साधना भय न अनुकूल चिन्तन उनुप्रिव ते तेसे ला बल्य बनाउनला यो दोस्रो चीज आयो कि प्रतिकूल चिन्तन नहोस पास्चात्य दर्षनम मा एक फिलोसोफी छाए यह दी कसे ले गालामा चडकन हान्य बने अरको गाला थाब दिनुँँँँँँँँँँँँँँँaney भ्रिगू रिशी ले चाति मा लात हाने कि जब रिशी मुनियर को बीच मा एक चर्चा बयो कि ब्रह्मा विश्नु महेश्वर मा को ठुला हुन नाता ले ब्रह्मा जी का पुत्र हुन ब्रिगुजी गए पिता को अगाड़ी प्रणाम पनी गरेन अनसन दे प्रणाम गरते ठिंग उब्ये तो ब्रह्मा जी रिशाए यहो मैं ले देखो संस्कार नाना भाति गाली गर्न थाले इड़े तैं बड़ा तो भग्वान शंकर का गए संकर नाताले ब्रह्मा जी का दुवाई पुत्र हुन शिवजी पनी ब्रिगुजी शिपनी भाई आये चो खुशी भाई रहा हाथ दिय गलबाही गर्नलाई अंकमा भाई ना भ्रिगुले शिवजीपनी रिशा आए अब गय विष्नु का भाई विष्नु सूती रह थे त भ्रिगुले घयरा चाति मां लात आने भगवान को चाति मां तभगवान भिउते उठे हरे भ्रिगुजी लाइ देखे त तुरंत बताय बोले कि मेरो यो बच्जर जस्तो चाती मा त्यो कोमल चरण ले हंद कती तुखे अओल त्यो चरण सुम्सुमाव न थाले यो आधर्श अनुकूल ता को स्वें भगवान महापुरुस ले गररत देखाए ता अनुकूल चिंतन हर अवस्ता मा प्रतिकूल चिंतन बिलकूल न थो यो दो स्रो चीज ते स् प्रेम मा पूर्ण ता उदेँ पूर्ण ता भन ता खतम बिल्गू निरास भाया हमला कासे ले भोजन गरन बोलाया हमी टर्ण भोजन गरी सकें मा अवा मिठो चीज लानी खाना मन छे ना खतम बय तर प्रेम मा प्यास बनी रहांच द्यान दिन्योंश एद्धेपी पूड उंच सब चीज बाड़ा तर प्रेम को लालशाज हन व्रिद धीव दे जांच गुरु नानक देव प्रेमी थिये भगवान का तो प्रेम आदान प्रदान गर्दै संसार मा भ्रमण गर थे प्रेमी जन भेटे पसी उनेरों बड़ा प्रेम लिन थे उनेर लाई प्रेम दिन थे यह प्रकार ले तो एक गाउ मा पुगे गुरु नानक देव तो गाउ भरी का सब वेक्ति आये सत्संग मां सत्संग प्रेमी महानु भाव वरू तरह त्याहा एक साधु थिये जो एकांत मां वस्ते साध्नागर थे तीचे आये नु ता नानक देब ले खबर पत्थाये कि सत्संग मां आऊना लाई ता साधु ले एक कचोव रामां पानी भाव रह पठाई दिये नानक देव को अगाली बाबाजी को कुरा बाबाजी ले बूझने भो पानी भारे रपठाई दे इसको मतलब गया इसको मतलब हो कि मा पूर छुमला तिमरो आवसेक्ता से ना नानक देव ले जुन चमेली फूल उन्छा तेसको एक पत्ता फूल को निकाले रत्या पानी महाले रत्या कोच और फिरता पुठाई दी जब उसले रहे कि मा पूर्णा चा वनेकुमा ता कमी रह चा तेह कारन तो पत्ता अटाई तरन्त नानक देव का भागे चरन मा परे या अजय अरुप्यूने प्रेम्रस्प्यूने लालसा ब्रिद्धि होश यह तेश्वरों चीज प्रेम्मा चौथो बासिपन नहोश प्रेम्रस्मा बासिपन सदा ताजा नविन रहोश जैस्टे तप्यर को संचार को सुक चा आनंद चा त्यों बासिव जास्ते तप्यर भन्नुन चा ही जो को दिन कति बढ़िया बीतियो के बहरे बीतियो ही जो आई-पी-अल क्रिकेट प्रारंब बायो मेरा फेवर को मैले फेवर गरे को जुन पार्टी हो तेले जीतियो साथी बाई संग हाहू गर्यों रमाईल भीते ही जो आज और आज ता अगर फेवर बहर बहर ही जो तो जुन क्रिकेट हरदा खेरी को साथी बाई संग खादा प्यूंदा को आनन्द का गोई और तो तो भाषी है आज तो आर रस्चाई तो एज शाय खातं भाई पिकनिक आदी जानुँछा, घरमा बस्ता बस्ता बोर बोजम, बन बोज खम, पिकनिक खम, कटी दिन देखी प्लान गरनुँछा, जानुँछा, तड़ गईशी कटी बेर, दुई चार पांचा गंटा, अब फरकिम फरकिम अब बोरु न थाले, बासी बयो त्यो, त्यो आनन तड़ भगवान को दिब विप्रेम तिस्तु सही न, तिसको विपरिच्छा, हमले भगवान को दर्शन गरें, तट्यो आखा जिमिक्र गरें इहरता अजब, रस्मा ब्रिद दिऊंचा, प्रतिक्षन बर्ध मानम, प्रतिक्षन ब्रिद दिऊंचा, तपेर को कोई बच्च इत्यादी आफंत हराये, चार-पास दिन फेला पार नूंचा, कूप चिप्टाउ नूंचा, तड़ कोती बेर, एक्षिन पची बाबु जा खेल बाइड अगरें, तड़ काख में बचिनांचा, जा पड़ान नूंचा, और काम गरन नूंचा, तड़ भगवान को शब्द एक शब्दु रूप रष गंद ये पनी हृ तेसमा ब्रिद्धि हुग जाने। भगवान को आखामा हरे माम ले हाह, कटी शुन्दर छे को आनंद दायिक सा», फेर हमले नूंचा तड़ ना के तड़। पहरे जहन सुन्दर छ ना परे आखामा पगवान को शुरूब ज़ तो पर बेर जहां की दर्शन गरता चिन चिन मा परदा लगाया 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 थे रश्व कोई DSP SSP IG उन उसकी शिर्माति ले यह चिंतन गरोष कि मेरो पती IGP हो जिसको पचाडी लाखोव पुलिस चन हतियार धारी महसंगे रिषा बने तो केई पनी होना सक्षा यो भावना राकी बने प्रेम गर्न नजक दिना उले भूल चे यो पुलिस पन आ इजिप पन जेशु मेरो पती हो मेरा संबंधी हो तब प्रेम उन सक्षा यो पाँच्वां सर्थ है अनरज जब हिडरन्यकष्यपो को बद हेतु निरसिम्ह भगवान प्रकट भय हिडरन्यकष्यपूलाए मारे ता उनको क्रोध जूंत्य भक्त माथी हिडरन्यकष्यपूले गरे को प्रहलाद लेगरे को अक्त्या चार ले मारी सके रा अंद्रा भूडी ठुती सके पजी पनी रिस्म औरे नहां यति क्रोधित रहे कि अब कल्य समझाऊ नी तो प्रह्माजी लाँ बताई रह्मा जी थर थर का पे माझन जन्न घर दोद मां संकर लाँ नी आंख कर पनी का पे माझन जन्न अरु तो अरु भगवान की श्रीमती लक्ष्मी पनी जाना डराइन। यह अवस्था रहनी वो तो पालन करता भगवान यह क्रोध को अवस्था में रहता क्यों निवा संसार्त खतम हुंचा। अब के गरनी। तो अंते में साब ब्रह्मा महेश्व लक्ष्मी आदी ले प्रहलाद ला रिक्वेस्ट गरे। यह अंदिनस। तो तो भयंकर स्वरूप धारी भगवान निर्शिम्म अवतार जब प्रहलाद गयरा हाथ जोडे तो प्रहलाद ला चाट न थाले। मायागर न थाले। क्रोद खतम बय। तो अंदिनस प्रहलाद तो भयंकर स्वरूप देखेर अपर ने डरायने। प्रेम गर थे प्रेम को बल माँ। तो जहाँ भय हुंच तयहाँ प्रेम हुन सक्देना। दुखर प्रेम एक साथ न शक्षा। हम्रो प्रेमी भेट भाचे नहाँ हमी दूखी चाओं प्रेम गर शोओं यो हुना सक्षा। तो भय यो रान शक्षा। यो पांचों सर्त। चाई ठाओं। अम्ले आपनो प्रेमी भगवाद गुरु, महापुरु, संत, महात्मा मां दोस्त देखें। तो तो दोस्त देखे पछी बाईराग्य भायवने तो प्रेम होई ना अचा सेवा भावना ब्रिद्धि होज तो देखे रहा तब प्रेम होंचा प्रेम कहां लिन चांग एक मिक्षू थिये उपगुप्त नाम गरेका उन्ही जाद ही थिये एक बजार को बाटो तै एक बाजारू मैला थी जो धन को लागिया आपनों शरीर बेक्री गरती तो बाजारू मैला भिक्षू उपगुप्त ला देखे रहा फिदावाई रहा प्रस्ताब राकी मतिमिशंग प्रेम गर्चू आउ रश्रंग गरू आधी इत्याधी तो उपगुप्त लेवने कि मपन तिमिशंग प्रेम गर्चू तड़ा संसारी कामना भास नसी तो ले न देना छे नमले यो बताए आपनों बाटो ही ने तो कालान तर्मा के समय पछी यो भयो कि त्यो बाजारू मैला को घर मा दुई पूरू सरू आए बिदेश बाड़ा प्रदेश बाड़ा घर जाने ला त्याहा बास बसी राती त्यो दुई साथी को बीच मा जगड़ा वो एक ले आरका को हत्यागर दियो तरह दोस जुन्छा त्यो लागयो त्यो आई में मा थी कि धन प्राप्ती है तो यह ले हत्या गरी यही प्रमाणित भयत्या कुने प्रकार ले ता राज दंड दियो कि इसको सर्भाष्व हरंगर नू यहला कोराले पिटनू रा मर्नला समसान गाटमा लागर भ्यांग दिनू यह राज आग्याबो तते यह अनुशार सिपायर ले गरे सर्भाष्व हरंगो कोराले पिटे अमर्नला समसान गाटमा छोड़ी दिये तते ती बेला उपगुपत ले यह कुरा था पाए तो सब ले त्यो जो धाइते बाजारू मही लालाई मलम लगाउना के सहनु भूती पनी प्रकट गरेनन कसे ले यह ले गरे को अपराद भोगी ठीक बहे यह यह बताए तारह उपगुपत ले बताथे मपनितिम लाई प्रेम गर्चू ता यहाँ दोस जती थी त्यो आई मे अपरी को देखेननन गयर अश्यार सुशारगर न थाले। यह बास्तविग प्रेव यानी कि दोस्त देखेर पनि शेवा भावन बृप्धि होस। यह चैठाउं सत्शुत्र शर्त रसातं हो कुन यह प्रकार को दूरी न रहोस न देरी रहोस प्रेमबा इच चीज भय हैवन्य साथाँ चीज स्वत्यक उपनें परेटी उन्दिक्षाणि को उ सनगता। प्रेम प्रकाट गरनां चा अरे यत्रो साथ समुद्र पारी हजारों किलोमेटर टाड़ा अब तयो नहुन पने नहुन देना तुरन्त रियाक्ट भाई आल चा प्रेम प्रकाट भाई आल चा आशु बगन धाल चा ए प्रकार लिग गोपी अरू ब्राज्मा जब श्रीकृष चिश्या इट जर्ब के समझेंत दłosब तरक आले टैनित ने ज़ fell आण गए तीफे यो घुलाऀ दर चाज़न्त जुन इंग Nós साधना दवारा घुरू यह बता को साधना द्वारा थिक ठिक जब हमें गरPh segundo इस साध 먼저 चंश जुन दिन प्रकट हुनाच तयो दिन प्राप्त हुने चा, माला माल हुने चां, तत विश्नोह परमं पदम् सदापश्यंति शूरायह। तेस पचाडि इस कंदो उपनिशत को चाउधाव मंत्र अनेक वेद मा चायो मंत्र अनेक उपनिशत मा तो एस प्रकार फेरी जबा हमी प्राप्त कर चों तो सदा को लागी माला माल हुंचम फेरी यो दुखम वय संचार को दुख भोगनु पर देना यार को यही मानब देह माने परम चरम लक्ष यो साथ जुन सर्थ सप्रेम को पुरा होस मिरु सुब कामना जा इन जुन भगवत प्रेम प्राप्ति हेतु यारु प्रयत्न सील हुनुँँच यो हीरा समान चाहिरा एक समोसा को पसल मा सभाविक रूप मा भेड़ों चाहिरा को पसल मा ते जान चाहिर जसको खलती गरम चाहिर मुटु दर चाहिर यो प्रेम प्राप्ति हेतु ते प्रकार का वेक्ति को आवद सेकता चाहिरा यसको संसारचिन्भिन्द भाईपिनि भगवत प्रेम प्राप्तियों से इसको लागी लागी परून। तेसले शाष्ट्र बचन छaky aún अनिर्वाकनियं प्रेमा-शौरूपम। भातिकाद आचार यह लें बताये ब्रेम को स्वरूप जुन छ हम आनिर्वाचनिय छिए द्यान दिनस एक अनिर्वचनिय उन्छ एक निर्वचनिय उन्छ निर्वचनिय माने शब्द द्वारा निरूपन गर न सकी दे अनिर्वचनिय माने शब्द द्वारा बताउन ना सकी दे जुन चेट शब्द मा बान नहीं सकी दे ना मैं तेसे मा बोल न प्रेयतन गर देशह। हियो आफे मा अनिरवचनियाम सर्शो मनिरवचनियम अनिरवचनियम अने जुन चीजको निरूपन गर्ना गुए तेसेय द्वारा खंदितुनी औरों चीज लेलायरान न पर्ंदी तेसय द्वारा कातिने यह अनिर्वा चे नीय वंद अचने जैस्ता ही ड्यान दिनुष्की नाक चे तपेर को नाक यो नाक हो बनने कुला कसर था हूंच जवय शले कुनैं गंधलाई ग्रहनगर चा चुनैं गंधलाई ग्रहनगर ने इंद्रिय भिशेश को नाम नाक हो हो है ठीक तब यूग गंध अगन नीका था हूंच जवण नाक लेख गंधले इसको गंधलिंच तब थाउंच तब नाक्र गंध को बारे में जानकारी पावन पर ऊपर उने को ब्हुना एक कने ब्यान दिनस और गणड़ ही नाग वर को नहां i निर्वाचन निया वो तेला बचन में बाद ना सक्किन है जैस्टाइए जगत सत्वा सत्वा भ्या मनिर्वाचनियम तपर कि यो जगत छा जिन संसार यो पनिया निर्वाचनिया छा कि नकी यो सपनिचा असपनिचा जैस्टाइए तपरी सोच नुस्ता यो संसार एक दिन प्रलाय उन्चा सब खतम हुन्चा तो यो नश्वार हो ब्रह्मसत्य जगन मिथ्या संकराचारी जिले बताए नि ब्रह्मसत्य हो जगत मिथ्या हो मिथ्या माने नश्ट खतम होने न रहने चीज तो एक तर्फ यो हो कि जगत असत्य चा विचार गरने बने यो लाक्षा तरह एक असत्य मानने वहने फेर अनुभा हुन्चा लाल मनमुखा राखने गुलियाम चासरी असत्य बने तो यह दुबभई चीज जुन्चा अब यह अनिर बचनी है वह जब ड़ा चीज हो बने और को चीज ले काटी दीन्चा अला अनिर बचनी यह तेस्त्थ प्रेम को श्वरूप जुन्चा तेपले प्राप्त गर्णीयो तेस्को स्वरूप कस्त्य श्वरूप श्य tract castra अनिर बचनी यह प्रेमश्वरूप अनिर बचनीं झान्ट्वा तरहो भेद्के शो संशार सत्पनिया था असत्य असत्य नयच्ञा सट्य नहीं-श्च्य था थे-असत तरह चा अनिर्वा चनिया इसमें सब चीज लागू उन्छा कुने देश, काल, बस्तू, भासा ले बाद न शाकिन न प्रेम लाई अनिर्वा चनिया जाष्ताई तरह बताव नुस एक चीज, सोच नुस कि कसे को प्रसम्षा गर्णुमा प्रेम चा कि निंदा गर्णुमा प्रेम चा गाली गर्णुमा तरह बताव नुस एक चीज, सोच नुस कि कसे को प्रसम्षा गर्णुमा प्रेम चा कि निंदा गर्णुमा प्रेम चा गाली गर्णुम मा तमाम इस्तूती गाईन छा तयो पनी प्रेम भो अरको जुन छा घडर का बाव अमाले जवान छो लाइ प्रेम पूर्भा गाली गरर बोल न सक्षन प्रेम ओच प्रद छा काई दीनु मा प्रेम छा काई लिनु मा प्रेम छा यह एक बेगती तपेर को घहर मा कोई पाउ ना आयो तो तपेको बच्चा लाई फखाउनु तपेला फखाउनु हो तपे बाड़ केकाम लीनु चाहिने बच्चा को लाई चकलेट चकलेट लें जान गालाची मोटी दिन चन तो गजब फर्मुला चा संचार मा तो लिया के च आमा सफ्त्रू रहें आमा प्रेमगरद रहेंचेश तपाराय चकलेट दिया चाह दिनों मा पनी प्रेम चाह यही बने राबाद न इल देन एदी बादियों वने तो निर्वचनी वह बाद न सकीयन वने अनिर्वचनी ना दिस्ते एर नस खाना दिनों में प्रेम चाह जरूरी छैईना एक घर मा एक परिवार थीए तीन पुस्ताई हजुरबाब बा छोरार या नाती बाव हजुरबाव ता हजुरबाव लाई सब प्रेम गर्थे माया गर्थे हजुरबाब बृद्ध हुदे गए स्वास्त उपचार आदी को आवसेक्ता अंसार गरे सब छोरा नाती ले तो एक पटक डाक्टर ले बताई दिये कि एक हपतासम्म वाला जुन रोग लागे को छा त्यों हिसाब ले एक हपतासम्म केवल मौसम को रस दिनू अरू खाने कुड़ा ना दिनो चिलो अमिलो पीरो क्या ना दिनू ता छोरा नाती ले डाक्टर ले भनेया अनु शर्पालन करें तरह बुड़ा बाप परे चन हल्वा का सो किंदार सदय मौसम को राष जाच जाचे ना एक दू दी दिन तज जशत तो खाए परशी पल्ट देखिए हल्वा लटन थाल्वा लटन थाल्या ता समझाए छोला नाती ले डक्तर ले मना गरा था अजूर्भा आले खानू ले लाग्या चीजन खानन न परे जो बुडा काच काच गर थाली जो बेक्ति पने बुडा बीरामी वने भेटना हो एन सब ले ले खुड़ा ले यह कुरा बनने तो ब बजाँ मला आल्लो खाना मन्च इन ले दिन धने देन ले मेरा समपती खार अजूर्भा अजूर्भा और यो फेर आम्रो समाज बिचित्र को चा कि गहर मा जुन छोर ले पाल आछा मेनाथ गार आचा तेल्य ग़र देख देनन बाइड पार बशेक वाली एक किलो सुन्ताल ले रहनें दाफ्ट बता चा यप्त्रा यप्त्रा सुन्ताल ले रहा थे भेटना जोरी आई थी कुप चर्चा ता अब उनेडले पनी शलादी न थाले कर गया है यह यह बाव को संपती खाचाव अली राम रहेर विचार गद नेगरा वास्ताइगर नवती मेरू दस प्रकार को कुरा बादर बनना थाले ता गहर वाला अरुपनी सुन्दा सुन्दा दिक्क अचावा बन्च है भुट यह बन्च ठी में भावा गया एह बन्च करताया सापन में अगरुषट अफधार थाले एवार, जोस्तासावा न चान दरीत रुपनी, जोली खिए भुटवार, यह रुटाइभलेकर यह बन्योचक ।ky? ऊपछावा यह बन्च में चान रहे जहाल, तो जो तो प्रच भार न थोरा बना रदिव दिव दिव आप आपनो जोगए पार जिए घ्यू तेल मालिकति साबधानियापनो मलेशिया बड़ा को संफ्लावर तेल हाल तो जो उसको चिल्लो ढेरे लागदनना रए यहां प्रेम जुन्छा डॉक्टर ले भने अनुशार प्रेम हो नहीं यहां तरह यहां मोहित भए कच-कच खपना ना सके रदिये कि मानुश की लूच गत्सक्ता खटेıldग कच-कच जुन्छा धुखका देखना ना संगे रदिये तो हल्वा पकाय रद्धिया हजुर बाले खाय राम नाम सत्य भो तो यहाँ दिनों मा हानी भो नदिनों मा प्रेम था तो नदिनों मा पनी प्रेम था दिनों मा पनी प्रेम था कोशे संगा हामी क्या लीन गया हम लीन इच्छा थाइना तरह उल्ला शुख मिल चाहा हमले ली दिदा पने तो ली दिनों मा पने शुख प्राप्ति उन्च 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 तीन चीज उन्च एक स्वार्थ एक व्यापार एक प्रेग संसार मा बेगतेरू ली ना चाहां छन्च दिन ना परोश रह त्यवन्दा आली माथी उठे बने लीनु दिनु उन्च उल्ले मला क्या दियो मपनी क्या दियू व्यापार प्रेम को मतलब तो दिनु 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 दियां दिनुवला सदै प्रेम को मतलब तो तो यहाँ दिनु दिनु को आदर्स कायमगरे प्रहलाद दिले जब हीरन ने कश्य पुलाई मारे निशिम्म भगवान ले तो भगवान को एक बीमारी छा भगता को साम उन्ने प्रकट उन्ने भित्ति के बंचन बर्माग के चाहिं चम्माद तो प्रहलाद ले हपकाय जान दिनु उस्ता पहला ने भगवान भेत्ये बने याई वन्नु छा प्रहलाद ले निशिम्म भगवान ले हपको निहिम्मत राखे यस्ताशिश आसास्ते ना सभेत्या सभाई बढ़िक बynn insights क्ये कुरा कर голिकोOPOPOPOPOPOPOPOPOPOPOPOPOPOPOPOPOPOPOPOPOP expтом हले मैंा माग नी चम्माभ तिम्मक ल्डब भगवान लकीनेश बढ़िक मदनी ते ले म्लिथे मेले प्रेम को बद्ला मम्मने तो यो ब्यापार वाईंगान बड़िक ताहसे ले में ब्यापारी सामान लिन दिन गर ने आदिकार चाहई नगार जा जालेंज गर दे निर्शिम्ह भगवान लेह एक प्रकार ले समझाए तो अंते मा प्रहलाद ले मागे कि निर्शिम्म्ह भगवान आपनो प्रियतम खुशी पारनों को लागे कि अभाग दे थेलो और खुशित उनिवाई तर्कम आगे सबुए मागे की महसंग एदी भगवाण खुशिए उनुचा बने मला यो दिनो कि मला कईले मागनी कामन साथ ना कि अरो से एज जए मागे मो कईले केंग अमागूं मागनी चित्त बृतिन ना बना यो दिना प्रह्लाग ले कैन भगवान ले तीस कोरोड बश यह संसार को चक्रवरति राजा बनाई प्रहलाद लाई तेस पाची सीधा आपनो धाम दिये दिव्य धाम, सदा सदा को लाई ना मागना ले यो पाई यो मागे वने, खतब ता यो मागनूम अपनी प्रेम कुने चीजले बाद नसाज दे ना यो हो प्रेम अब येशको स्वाद को चा अब यो कठीज बताऊना ले तेसेले सास्त्र बचन चा मूका स्वादन बत अर्था त्यो प्रेम को स्वाद येश्टो चा जसला शब्जमा बाद नसकिन देना रस्षरल तरीकाले सम्झाउनला बतायो कि कोई बोलना नजन नि बेगती लाई मिठ बतायी भाद भी लाल्मों रस्बरी जिरी श्वारी खांगी और अनि खाई फिल्चन लाजसे के और अ honorable बतायो अल्यां जान सक्षिए काली बता हाई अक्षार काली इसारा गytो रह। सबस्क्राइने से बोली द्वारा शम्झाने साट भुलनः यह वोलना नजाननी बैक तीarleखनी मिठाई समान्षा अनिर बचनिया यहर चीज मा प्रेम भावनामा ऐ भासतु मा ऑीन द्यान दिन acet तपेले जुन धन संपत्ति पोष्ट लाई माननों भाचे प्रेम यो होई ना तो बस्तु माँ प्रेम छाई ना प्रेम तो चिंतन माँ छा एक करमार्म कांडी पंडित को जांडी इन ना यू, खूशी हो व्हा बढ़ियां एक कार्मकांडी पंडित को जांडी उटक्ष वखह के दुख ना केपनी चाहिना चिंतन मां जा भावना मां जा एक इस्तान मां एक साधूर जांदे थिया बाटो मां अनमान जी को मूर्ती रहे चाए बिसाल मूर्ती मंदिर रहें चाए घाम तंटला पुरलागी को ताती साधू ले सोचे कि अनमान जी ले कती गर मी लाग दो हो ता एग खार वर खोजे रहा चपड़ बनाई दिया है चाथ बनाई दिये ताकि घाम न लागो अनमान जी ले गए गई केवेर पथी और को साधूर आए उन ले एरे यह अनमान जी को मां थी चपड़ गले खाज दिए तॉय तो पता है यह थे सपर में थेना या प्रेम भावना नाम आखा दुबाई को अगलत छाए दुबाइब तो यह प्रेम को स्वरूप जुन अनुभवाब आत्मख हुँँ अब यह नीम को किरा लाइ रस्वरी को स्वाध बताओन तो भगवान आयपने सागे नुप अनुभाब घरने पर चाहिए अनुभाब जून साधना गरी रनुभाच तेसा ध्वारा हुँँ जुन मिश्ठान न तयार गरूं केबल बर्णन सुने रत स्वादाउंदन तम्मुख्य हो अनुभव रयोत कठीन मापनी अत्यंत कठीन चा बर्णन करना किना कि कशेले इसको रस चाख्या चा वने ता फेरी बताऊं न सकीन छा कि त्यों बंदा यती गुना स्वादिस्ट चा यदी कशेले खाकाई छे न एक निम को कीरा लाई कशेले रस्वरी को स्वाद बताऊं न सकीन छा बलाई उल्ले रस्वरी खाको नहोस यदी सक्खर खाच्या चिनी खाच्या मिश्री खाच्या बने बताऊं न सकीन छा कि यती गुना बड़ी मिठास चा कश जीवान बर मिठाई ने खा चेने मिठो चीजाई बने तला राश्परी को स्वात कजरी बत्ता हूं तरह यह कठीन कार भिया था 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 पी आइडिया लगाउनों से तरह निस यह अनुभवात्मक प्रेम जूं छा किया लाइ बंद छान इसको मोटो परिभासा एक लाइग न सुननों से जुन अविनासी रसात्मक चेतन तत्तो माती अनुराग नु प्रेम हो अनुभवीर प्रेम जान्देनस अविनासी रसात्मक चेतन यो तीन चीज उनुपर छा अनुभवात्मक प्रेम हेतु जैस्ताई यो रूमाल छा एक दम गईराई सेंगा भूजनो अला तब यो कुरा भूजनो बनी तब यो भक्ति में एती जंप मारनूं छा तब यो ब्रह्म तूट छा फिलोसोफी छा तरह तोले ध्यान केंद्रित करना उस खास चीज यह हो यो जुन रूमाल छा यो रूमाल अनुभात्व्य कहलीं छ हामी अनुभावीता कहलीं छों अनुभावीता माने जसले अनुभाव गरने हो त्यो अनुभावीता अनुभाव करने हो जुन सामागरी को त्यो अनुभाव्य अब यो अनुभाव्य रूम आनुभाविता ला लिंक जोडने काम जसले गर चातेला उनुभाव यो अनुभाविता यो अनुभाव्य यो यहां गोटे पछी अनुभाव उन्छा तो जोड़ने काम करने गर्यों अनुभाव ता हम्रो यो रुमाल संगा प्रेम छा असद्य मन पड़ छे यो प्रेम येदी यो मानियम भने हम्रो प्रेम के बायो जड़ बायो या अनुदिनस यो रुमाल जड़ हो जड़ यो आफई चल देना यो हाथ चेतन छा यो हाथ ले हल्लाई देवने बल्लाई यो चल छा ता पेर यो बनना सकनूंचे यहां हमी ले जुन श्त्री पती पुत्र आदी लाई प्रेम गर छो त्योता जड़ होई ना त्योता चेतन हो इसको मतलब ठीक ठाक रहे चा हमले परिवार समाज प्रती प्रेम गरेको द्यान देनस वही ना गलत हो यो एक बेगती को सुन परती प्रेम छा सुन सोरना तो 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 सुन क्यों जड़ हो जड़ तो सुन प्रती को लगाव जुन छा तेसलाई प्रेम बनना मिल देना द्यान देनस तो मोहा हो मोहा सुन प्रती को मोहा तेस्ताई यो शरीर जुन छा तापेर को इस्त्री पती पुत्र जती को पनी शरीर छे तापेर को संबंधी को यो शरीर पनी जड़ हो जड़ यो जेतन तक्तो को तपला अनुभाव हों देना तपेर को परिवार को आत्मा तक्तो को तपला अनुभाव हों देना जड़ जर शरीर को उन छा तेसे लिए त्यों प्रेम होई न त्यों मोह हो मोह हो त्यों पतंकारी जा प्रेम हेतू तो मैं ले बताएं अभिनाशी उनुपर तपेर को शरीर नास बांचा रसात्मक उनुपर शरीर कहा रसात्मक छा गंदगी को नबद्वार छा देखना में जवानी में सुन्दर लागे पनी एक छाला को जिल्ली निकालती निस बांता हों चा यह अनुवार वड़ा शिंगान ची प्राकानेगुजी देखू तप ठीची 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 कहा रस्थ यह शरीर मां कहा अनंद छा तेसले यह जड़ हो जड़ यह समा भगो लगाओ प्रेम होईन दुख हो रचेतन ता जुन छा यो शरीर आत्मा छाउन जल चेतन छा आत्मा ले छोड़ दे पचित लाश हो मुर्दा हो ते सहले जुन शरीर प्रतियामी प्रेम मांद छाउं त्यों मोह हो तरह संत महात्मा महापुरुष भागवान को जुन देहा छा तेस्प्रति जुन मोह हो उंचा त्यों चेतन प्रेम मोपेरी जान दिनास नव प्रकार को शरीर उंचा एक अधम शरीर उंचा एक उत्तम शरीर उंचा एक इस्पर्श शरीर उंचा एक द्रिश्य शरीर उंचा एक शंकल्प शरीर उंचा एक तैजस शरीर उंचा एक निर्माड शरीर उंचा एक दिव्य शरीर उंचा एक दिव्य अलोकिक शरीर उंचा अधम शरीर, इस्त्रीपती बास्ना युक्त भैर संबंध द्वारा जुन संतां जन्मिंच मिंच शरीरबंध च तयार उंच त्यो अधम शरीर तरकुने प्रियोजन को लागी महां विभूती संग समसर्ग द्वारा जुन शरीर उन्चत्य उत्तम शरीर और को संत महात्मा ले इस पर्श गरी दिये कहीं पनिताव को मा गाला मा कान मा आखा मा नाख मा हात्मा गर्ब रहो यह इस पर्श शरीर प्राचिन, काल्म, राजा, माराजा, तपश्या अधि आखे माग्ते संत महात्मा छोई दिन तुन तुन और को दृष्या, शरीर यह इडिये राजाले तपश्या अगरे राणी को गर बच़ाई, राणी लाई आखे मात्मा ले बस गर पर रह अरको देहा इस तो उन्चे हेरनापनी पर देन इमाल को ताकुरा में बशेर हुई वड़ा संकल्ब करे गरबर हैंचे अरको तेजा शरीर उन्चे देवी देपता को जुन शरीर मा यो आखा को परेला भज देना तुई मा टेक देना धूलो लाग देना यो मल मुत्रा आधी निकली देना इस सब विशेस तावाला तैजस शरीर तर हो माया के अंडर को सना रहन देना अभिनासी वई न अरको निर्वाण शरीर उन्चा जुन योगी मुनियर ले यो शरीर ले धोस्त बनाया अरको शरीर बनाऊ चाना आपने बल ले जुन लाखाव बरस संबला न सक्चा श्रिष्टी संबला न सक्चा तर प्रालाय मा खतम होंच तर अरको जुन दिव्य शरीर चा महापुरुस को रभागवान को दुबै को दिव्य शरीर उन्चा तर यहां थोरे भेद यो उन्चा कि महापुरुस को आत्मा पनी दिव्य शरीर पनी दिव्य दुबै दिव्य उन्चा तब भागवान को चई शरीर आत्मा यह कई उन्चा दुई नहीं उन्चा तर शरीले संत मात्मा महापुरुस भागवान को देह प्रती जुन आशक्ती उन्चा त्यो प्रेम हो त्यों देखी बाहेक संसारी जीब स्वर्ग को देवी देपता को देह अपनी जड़ हो यो माया बाड़बने को हो त्यों सहीले त्यों स्प्रती को आशक्ती जुन्चा त्यों कि हो मोह हो त्यों थोरे दिख दर्शन गराएं तपर लाइं अवे चिंतन मनन प्राक्टिकल को आवसेकता चा घायल की गती घायल जाने कि जो घायल हो यो उल्ले बताइन मीरा बाईले यो त्यों जो अनुभाप गर चा उसे ले जान्द चा शब्द में हो उसे डायल साकींद है ना घायल जूनचा कोई ब्यक्टि गायल भाफ के हो उसे अ धोल में कि उसे था उन चाइस जो ब्यक्ति सद्य चा उल्लेता सहानू भुति ब्यक्त गरला तर त्यों घायल ताको अनुभाव कर न सकते तेसेले यो अनुभाव को चीज हो, मनन गरदै, चिंतन गरदै, रायसको वास्तविक सुरूपला बुद्न प्रियत्न गर्णवने एक दिन अनुभाव पनियुने छा, वस्त अपवरला अनुभाव यही मानव देहमा